so computers first year last topic complete क्या था उसके बाद जो next topic last topic क्या था power factor next topic आपका three phase system concept क्या है ठीक है three phase system का जो concept है वो one phase system से ही आया है one phase system से ही आपका है one phase system और three phase system क्या है तो basically मैं पूर जरा concept समझाती हूँ कि जब आपकी कोई देखे यह आप जैसे यह आपकी क्या है आपकी यह दो magnetic पोल से आपकी नोर्थ पोल है और यह आपका south पोल है ठीक है इस नोर्थ और south पोल से क्या होगा magnetic lines of force आपको मिलेंगी ठीक है यहाँ पर यह क्या होगी magnetic field आपकी generate होगी तो magnetic field कहां से generate हो रही है इन पोल से हो रही है अब अगर इसमें हम कोई coil को place कर दें हम कोई coil इसके बीच में रख दें north और south दो पोल के बीच में मतलब इस magnetic field के बीच में इस magnetic field के बीच में जब आपको कोई coil रखोगे तो हमने क्या माना कि यह magnetic field जो है मैंने मान लिया कि यह जो magnetic field जो है यह आप क्या करेंगे इस magnetic field में जब आप इस coil को place करेंगे तो यह यहाँ पर क्या होगा इस coil के अंदर आपका क्या होजगा EMF produce हो जाएगा electro magnetic force ठीक है और यह क्या करेगा आपका ECP क्या करती है motor काम करती है तो कहने का मतलब यह है कि कोई भी electrical system जो है any electrical system any electrical system जो basic concept है वो क्या है EMF पर काम करता है जहाँ पर electromagnetic force होगी वहाँ पर करेगा कोई भी electrical system like आपकी motor यह five force power से यह बहुत जो आपका industrial level पे है जितनी भी आपकी motors और जितनी भी machines काम करती है वो इसे सिदान पे काम करती है तो यानि आपको magnetic field में coil को current carrying coil को ठीक है इस coil को इस किसी conductor को अगर आप किसी magnetic field की बीच में लाओगी coil को लाओगे और फिर उस coil को rotate कराओगे तो rotate होने से वहाँ पर क्या हो जाएगा एक EMF induced हो जाएगा flaming के जो मैंने आपका first or second low बताया था ठीक है तो आपको simple सी बात समझे जिसने पहला ना पढ़ा हो आप वो अब समझेजिए कि जब किसी current carry conductor को क्या कर सकता है current को पास कर सकता है यानि मैंने इसको क्वाइल का है इस क्वाइल को जब मैं क्या करूंगी magnetic field में लेकि आऊंगी इस क्वाइल को तो क्या होगा और मैं इसको rotate कराऊंगी तो वहाँ पर क्या होगा आपका EMF produce हो जाएगा और इसी principle पे इसी सिद्धान पे आप अब जो हमारा next आता है कि मैं थी-phase system तो सबसे पहले हम वन फेस्स सिस्टम को पड़ते हैं यह जो मैंने ऊपर बना रखा यह वन फेस्सिस्टम ही आपका ठीक है यहाँ पे जैसे मैंने अभी आप इसको बूल जाए है मैं आपको ज़रा इसी की टर्म्स से सम्झाती हूं यह तो जैसे मैंने आपको बिल्कोंड़ से समझाती हूँ वन पेस से तो मैं यहां पर यह कह रही हूँ कि यह आपका नूर्थ पोल यह आपका सौथपोल है अगर मैं इस वाली coil को क्या करूँ अभी देखिए इसमें मुझे EMF produce कराने इसको काम कराने के लिए तो मैंने क्या किया अभी देखिए अभी यहाँ पे यह एक line तो यह वाली हो गई और एक line आपकी यह वाली हो गई तो इसके इन दोनों इसमें magnetic field तो है लेकिन यहाँ पे अभी कोई EMF produce नहीं होगा क्योंकि इसका एक pole तो यह एक droop तो यह और एक pole यानि एक end एक pole यह और एक coil का एक pole यह दोनों pole किसी भी magnetic field के इस magnetic poles के साथ में interact नहीं हो रहे हैं इसके पास में नहीं है दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री पर है अधर यह तो यह वाला magnetic pole हो गया magnetic pole N, magnetic pole S और यह कोईल का एक pole pole 1 और कोईल का pole 2 तो दोनों poles इस magnetic field से क्या कर रहे हैं इंटरेक्टर नहीं कर रहे हैं तो जब वो interact नहीं कर रहे हैं it means कि वहाँ पर अभी किसी प्रकार का कोई भी magnetic field जो है sorry EMF जो है वो अभी produce नहीं हो रहा है ठीक है? अब क्या करेंगे जैसे ही जैसे ही आपने इस coil को यहाँ पर place करने इस coil को यह मान लिजे coil इस magnetic field के इस तरफ आ गई ठीक है? तो यह जो coil है इसको coil समझे जी आपकी इस तरफ घूम के आ गई तो उसका एक जो सीरा यह वाला है इसको मैंने negative सीरा माना negative end इसको positive end माना है ठीक है? इसको positive माना है इसको negative माना है तो जैसे यह वाला इस तरीके से rotate करेगा तो negative वाला तो N की तरफ direct कर रहा है और positive वाला S की तरफ कर रहा है और हमारे जो line होते हैं यह more positive होता है S से N की तरफ जाती है ठीक है? तो हमने क्या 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 दिया? कि एक सीरा तो किसकी तरफ है? S की तरफ ठीक है? और एक तरफ किससे interact कर रहा है? N की तरफ तो यहाँ पर क्या होगा? आपका EMF produce होना शुरू हो जाएगा ठीक है? जैसे ही यह सीरा घूम के यह क्वाइल घूम के पूरी के पूरी इस तरीके से आ गई तो यह वाला जो पूरो जो पूल है यह पताभी इसकी axis और क्वाइल की जो एक्सिस थी जो पूरी पूरी घूम के इसके ओपर क्याज़ेगा इसकी maximum value तक पोहँ जाएगी तो यह पर पर पूरा पूरा इंटरेक्ट जो कॉयल का पूरा पूरा पोल है वो किससे इंटरेक्ट कर रहा है मतलब यह more positive है तो यह S chain की तरफ जाता है तो S more positive है तो क्या है? कि S pole से N pole की तरफ हमारी magnetic line सो force जाती है ठीक है चुम्कि अब रेका है हमारी S से N की तरफ जाती है तो किये क्या होगा आपका ये वाला more positive हो जाएगा मतलब उस समय पे आपका जो EMF है वो maximum हो जाएगा फिर आपका क्या होगा ठीक है फिर आपका क्या होगा फिर ये गूमता हुआ इस तरफ آएगा ठीक है तो आपका S फिर से क्या होना शुरू होजएगा ये वाला EMF जो positive EMF था वो फिर से घटना शुरू हो जाएगा और मैं जब घटना शुरू होजएगा तो यह क्या है आपका one-place system है किया कि यहाँ पर कर रहे हैं यह जो EMF है आपका यह जो one faze है one wire है तो मतलब यहाँ पर जो current आप flow कराते हो current जो transmit कराते हो current को जो flow कराते हो किरफल एक wire में कराते हो और यह हमारा जैसे मैं आपको ऐसे बताऊओ यह पूर्टल सोर्स और यह आप सब्लाइदें, घरों में यह अगर फांट नी है है फीजंच में यह आपके हाॉजğिस पहले दूंड चलाना है तो पहले आपके सिंगल फेस से काम करजाएगा लेकिन अगर आपका जो मतलब आप यह समय दोमेस्टिक परपस के लिए जो हम यूज करते हैं वो वन फेस सिस्टम यूज करते हैं लेकिन अगर हमें क्या करना हो 5 फोर्ट स्पार्ट से जादा अगर आपको कोई मोटर या कुछ भी रन करानी है तो उसकी उस रेटिंग पर 5 फोर्ट स्पार्वर से 5 फोर्ट स्पार्वर से जादा के में उसमें हमारा 3 फेस हमारा 1 फेस सिस्टम काम नहीं करेगा क्यों क्योंकि वो क्या करेगा more current को क्या करने का कोशिश करेगा carry करने कोशिश करेगा ज्यादा current और उस condition में क्या होगा कि आपको ज्यादा current को produce करने के लिए आप क्या करोगे तो इसके अंदर जो three phase system में है ये तो हमारा मैंने आपको बताया rating five watts power से one thousand watt rating अगर आपकी इससे ज्यादा है तो उस case में हमारा one phase system हमारा काम नहीं कर पाएगा क्योंकि हमारे जो motors है उसकी horse power जो voltage है वो रेटिंग जो है वो बहुत जादा हाई है अगर आप one phase system से ही EMF induce कराते हो तो वो initially बहुत ज्यादा current को क्या करेगा ज्यादा current हमें एक single coil से ही सिंगल coil से हमें क्या करना पड़ेगा maximum current को वहां से क्या करना पड़ेगा motor को supply करनी पड़ेगी और अगर ऐसा होगा तो आपकी क्या होगी कोईल की जो losses हैं वो बढ़ जाएंगे efficiency बेटर नहीं आएगी ठीक है और वो बहुत देर तक उस efficiency से काम नहीं कर पाएगी जिससे हमें काम करवाना है और उसमें वारे losses बहुत जादा बढ़ जा रहे हैं जो हमारा primary part होता electrical में कि हमें losses कम से कम रखने है तो वही काम हम three phase system से कराएंगे three phase system से आप क्या करोगे वहां पर आप जैसे आपने ये नौर्थ पोल था ठीक है इस तरह एक और लिया एक और magnetic poles लिए हमने magnetic field center की दूसरी फिर ये तीसरी इस तरह कर हमें और multiple poles लेना हो तो आप बहुत सारी कर सकते हो ठीक है तो ये basically क्या है कि आप यानि आप जो three जो आप one phase में काम कर रहे थे at a time आप क्या कर रहे हो तीन किसको तीन coil से आप वो काम कर रहे है मताब तीन coil से थी टाइमस आप ही EMF generate कर रहे हो ठीक है at a time आप क्या कर रहे हो इससे भी EMF generate कर रहे हो जितना ही इससे कर रहे हो उतना उससे उतना उससे तो इसमें भी क्या होगा कि आपका magnetic field क्या हो जाएगी आपकी produce हो जाएगी और आप क्या करे तो आपके दिमाग में आएगा कि मैं इसमें 6 वायर को यूज नहीं करेंगे यह विसे क्लिए क्या होगा कि मैं कहूंगी पहली आपकी पहली जो वायर है वह आपकी यह वाली है दूसरी वायर जो है वह आपकी यह वाली है यह वायर गयर क्यारी कोई सवडी दो पहले एक यह होगे आपका फिर आपका यह वाय बाई वाय बदल आपका एक यहाव प्लर जेयो अजितक है डाय बार पान सब्सक्राशब आप posting क्या सुसक्राश में आपकोश ऑग विधार तो आपकी बिलागब मैंसे कि नियुक्या बीपेर ने क्या है मतलब यह हां तो आपको basically 6 wire ठीक है ? लेकिंधि 6 wire ना होगे क्योंकि आपको यहां पर क्या कहना है ? 4 wire system 4 wire system 3 तो आप क्या करते हो ? ये वाला ये वाला और ये वाला ये 3 तो आपके connection के लिए और जो ये 4th वाला है ये 4th वाला जो सब्का common है यह common वाला जो है, यह आप यूज करेंगे as a neutral, ठीक है, यह neutral, यह तेनों के लिए common होगा, तो यह neutral आपको अलग-अलग नहीं लगाना प्रगर, जिसे आपने हर बार कर रहे थे थे न, plus, minus, इस तरह plus, minus, plus, minus, plus, minus, basically one phase, one phase, one phase, और आपने तीनों के one, one phase को simultaneously से जब connect कर दिया, उनके एक-एक चीज को common कर दिया, तो वो क्या बन जाएगा, आपका, three phase system बन जाएगा, बताब one phase, one phase, one phase, तो यहापर क्या आपके तीन coils हैं, तो यह क्या बन जाएगा, आपकी three phase system, getting my point, और इसमें जो fourth वाला है, वो आपका neutral वाला point है, जो क्या करेगा, आपकी fold current को, ठीक ठीक है, वो आपकी क्या करेगा, वो हम इस neutral से करेंगा, और यह neutral सब के लिए क्या होगा, आपका common होगा, यह neutral वाला point है, ठीक है, तो यह आपका forward, अब जैसे मैं इसमें बताऊं, कि मैम इसमें अब अमारा जो यह आपकी working रहेगी, कैसी रहेगी, मैं आपको सुम्छाते जैसे पहले मैं कहूं, यह वाला, यह वाला सिस्टम, ब्लू वाला, तो ब्लू वाले के लिए अपने वाला, ठीक है, फिर दूसरे वाले के लिए, तो आप दूसरे वाले के लिए चलेंगे, तो दूसरे वाले के लिए, बीन वाले के लिए, यलो वाले के लिए, यह आपका तो देखिए तीनों में जो EMF है वो आपका अलग-अलग points पे आपका EMF क्या हो रहा है जन्रेट हो यह पिंक है यह ग्रीन है यह यलो है तो जब इसका EMF होगा तो उसका minimum हो जाएगा ठीक है और जब इसका maximum होगा तो इन दोनों का minimum हो जाएगा ठीक है तो समझाने मेरी बात जब इसका maximum है ठीक है उस टाम दूसरी बाकी किसी का minimum नहीं है ठीक है तो यहां पर आप देखेगा टोटल जो हमारा होता है तोटल जो हमारा displacement होता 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 है 360 oto 360 degree हो ठीक है यहां समझजी जी इतो आपका 360 degree होता है 360 degree होट और इहां पर कितने face है 3 face है तो 3 face को आप डिवाइड कर दोगे ठीक है तो 360 divided by 3 थेक है तो कितना चाहेगा मतलब यह तीनों जो रहेंगे एक दूस्या से 120 degree आपार्ट रहेंगे 120 degree अपार्ट मतलब एक दूस्या से 120 degree पर रहेंगे मुझे लिगता आपको समझ नहीं नह रहा हो तो इस देख लिए मतलब यह जो रहेंगा और आन्ष कितना रहेगा 120 degree रहएगा रचे परनेका कर रेज़न si्ए वेलो वाला हराई कैसेरेंके 120 degree पर एक दूस्रे से कहलेगे 120 पर और 20 डिगरी कर दो як Lag reflect 360 डिव और रहें की ओ Manual हे और से नौत cane को किया है हमने इस भी आपपे किया है क्योंकि आपको एचिस समझने ही पड़ेगी कि जो तीनों का EMF प्रोड्यूज हो रहा है तो किसी एक पर्टिकुलर टाइम पिन तीनों का EMF है तीनों को जो सम है इस एक इस अपर यहां पर यह कहूं इसके अंदर यह देखें आपको ज़रा पेज लेकर समझा जाए अगर आपको सोड़ा सा समझ आ जाए ठीक है यह देखो जैसे मैंने कहा कि इसमें आई देखीगा जैसे मैंने कहा कि तीनों गा तो इक इंस्टेंटेनियस किसे एक पर्टिकुलर टाइम पे इन तीनों की जो प्रोड्यूज इम फोगा यानि जो मैंने तीन बताया आपको आर बी वाई आर के दो तो होंगे आर रवन बी वी वन और यले यूजरा यली से ओगी ना दो से रहूंगे फ्लस वह कंगा इसको मैंने अर माल्म ले तो आर रवन ठीक है इसी तरह बी बीवन और यल्वल डैड ब्लैक और यलो तीन ही होते है आप हमने ज़ए अच्छ आर देखने जब तो इन्ती टोटल का जो एक पर्टिकुलर टाइम बेन की वैल्यू जीरो होगी ठीक है तो जीरो का मतलब है लोस्पोटेंशल लोस्पोटेंशल लोस्टी एमेफ और इसकी वज़ से इंड्यूस एमेफ अगर यह तो वोल्टेज किया जीरो आएगी तो यह जो मैंने कॉमन किय यह इसी वज़े से किया है क्योंकि आफका इक पर्टिकुलर टाइम पर तो तीनों की वैल्यू क्या होगी लोस्पोटेंशल कमी निवम क्या हो जागा तीनों का अट-टाइम जीरो हो जाएगा तीनों का सम तो इसलिए मैंने जो इनकी जो सेकंड सेकंड वाले पार्ट थे अब लोड से लोड कनेक्ट किया फिर बी वाले से लोड कनेक्ट किया ठीक है फिर इस वाले से लोड कनेक्ट किया तो जो लोएस्ट पोटेंशल है वो क्या हो जाएगा सबका अट-टाइम पर जो लोएस्ट वाला इम-फ है वो हम कह रहे है उस ट्रेंपे इस वोल्टेज हो एक टाइम पर मैक्सिमम नहीं है लेकिन एक टाइम पर जब एक की वैलिव मिनिमम है लोग स्टेबल कुल मिनिमम है तो वो उस टाइम पर सबकी टोटल की वैलिव वही आगे ठीक है समझा दी मेरी बात तो यह आपका क्या हो जाएगा तो इस वज़से मैंने इसको न्यूट्रल कर दिया है समझा दी मेरी बात इसको आप समझ लोड़न से जैसे मैंने यह कहा कि आपको कि यह नूर्थ पोल hai साउथ पोल है प्रहले एक कवाई फिर दूसरी कोई फिर तीसरी कोई तो इसके दो इसके दो सीरे और इसके दो सीरे ठीक है तो अब क्या होगा यह टोटल आपके कितने हो गया और एक ताइम तो जब आपका अब हम इसको जड़ा इसको आप जड़ा यह देखिए कि हम इसको इमफ कैसे जन्रेट हो रहे हैं क्योंकि जब वह करेंगा तो बेसिकल इसके अंदर क्या होगा आपका इमस प्रोड्यूस हो गया ठीक है इंड्यूस डिये में फूड्यूस होगा वैन योर कॉइल वूड बी रोटेट इन अमेंगेटिक फिल्ड तो जैसे हम इसके अंदर आपको समझा रही हूं देखिए मैंने मानले कि आपक g आ यह ड का मतलब यलों बी का मतलब लेक थीक है तो जैसे आपके आर की दो सावार आर ओन ठीक है red ठीक है वाइ necesita black के है वाइवाई वन ही थीक है तो तो अब जैसे मैं इसमें किया समझा रही हू Lauri है मैं को एक समान कि लोक ये इस मैं गड़ी की उल्ठी दिशान ले इस तरीक्स अज बोली किसे कि ए जयसे ही यह जै कि फिल्ड में जैसे ही एक तो वहां पर क्या होगा एक magnetic field में जैसे ही यह coil रोटेट करेंगी उस coil में क्या हो जाएगा इन coils में EMF produce होना शुरू हो जाएगा तो हमें EMF produce करने का concept समझना है कैसे तो जैसे मैंने आपको यह बताया कि जब हम इसे एक एंटिक लोक्वाइज आएक्शन में घुमाएंगे तो जैसे सबसे पहले मैं कहा रही हूं कि जो आपका आर रवन है ठीक है यह आर रवन यह वाला दिखाएदे रहा बच्चो चले मापके अपको यह समझाती हूँ एक मिन रुक्येगा बच्चो पूलग